आज गुजरात में जो एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है और उस मुरब्वी डिश्टिक में जो हैंगिंग ब्रिज तूट गया है जिसमें सेखड़ों लोग चड़कर गए थे तो कम से कम अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक 138 से 140 लोग मुर्त्यू हो चुकी है तो हम कॉंग्रेस पार्टी के और से और सारी जनता के और से गहरा दुख प्रकट करते हैं और हम उन आत्माओं को शद्दान जली अर्पित करते हैं और जो मुर्तक कुटूंब हैं उनको उनके कुटूंब को शांती मिले और यह दुख्यत घटना को सहन करने की शक्ती बगवान उनको दे और इसी समय मैं यह कहना चाहता हूं जो भी लोग इस ब्रिज बनाने में इन्वाल है इसकी क्वालिटी हो इसका कंसक्शन हो क्यों इतना जल्दी यह जो ब्रिज दुरुस्त करने के पांच दिन जो पहले पुद्गाटन हुआ और पांच-छे दिन में ही कोलैप्स हुआ यह किसका यह क्या कारण है और इतने लोकों को छोड़ने की कोशी किसने की इसका सारा एक इंक्वारी होना चाहिए खास करके अगर रिटायड हाई कोट या सुप्रीम कोट के जज के नित्रत में इसको करना चाहिए और दूसरी चीज जो मुर्तिक लोग है उनको जल से जल सबी जो गौवर्मेंट के और से हो या इंडिया रहत मिलना चाहिए और जो घायल लोग हो गये हैं उनके मरमत के लिए या उनके चिकित्सा के लिए गौवर्मेंट सबी कोशिश करना चाहिए और उनको बचाना चाहिए और हमारे लोग अभी कॉंग्रेस पार्टी के बहुत से निलता लोग वहां पहुंच चुके हैं तक हमारे कॉर्परेटर पहुंच चुके हैं और अभी हमारे बाकी के इवन अशो गेलोट साथ जो वहां पर से हमने कहा ताकि उनको पहुंचने के लिए वह भी पहुंच रहे हैं तो हमारे सारे लोग पुरी कोशिश करिंगे मदद करने का और इसमें कोई पॉलिटिक्स करना नहीं चाहते हैं या इसके किसी चीज के लिए हम इसी को अब इस वक्त ब्लेम नहीं करना चाहते हैं ब्लेम उसी वक्त आएगा जब कमीटी की रिपोर्ट आएगी और जो कुछ होगा होगा और इस वक्त फिर एक बार महीं अपने एक वद्पूरत उनको श